हेलो डियर, welcome करता हूँ। हमारे जितने भी डियर हैं सबको स्वागत है। तो देखिए सेकेंड ईयर का यहाँ पे मैं ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूँ मेडिकल Surgical Nursing-I में, एम एस एन 1 या 2 में कहीं पे, क्योंकि एम एस एन 1 का एम एस एन 2 में भी पूछ लेता है और 2 का 1 में भी पूछ लेता है, ठीक है। तो मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि इस वीडियो से आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन ज़रूर फिक्स होने वाला है, ठीक है। मैं आज जो है इस वीडियो के माध्यम से आपको अस्थमा का रिवाइज कराऊंगा, जिसको दमा या ब्रोंकियल अस्थमा बोल सकते हैं, ठीक है। तो यानी अस्थमा के ऊपर दूसरा प्रश्न हम लोग लेकर आए हैं टीबी के ऊपर, तीसरा प्रश्न लेकर आए हैं Appendicitis के ऊपर। क्वेश्चन से जो है हमें लगता है कि आपके एग्जाम में एक न एक क्वेश्चन लॉन्ग में जरूर आएगा, लॉन्ग में 10 या 15 नंबर में, ठीक है। तो अच्छे से वीडियो को देखिएगा कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, समझ गए। चलिए शुरू करते हैं। पहला है, चलिए अस्थमा को देखते हैं। किसी भी क्वेश्चन को मैं अभी ही बता देता हूँ, मैं नर्सिंग प्रबंध नहीं बताऊंगा, समझ गए। नर्सिंग प्रबंध मैं इसलिए नहीं बताऊंगा कि फालतू में समय व्यर्थ करने से कोई फ़ायदा नहीं है। 40 मिनट का वीडियो होता है, उसमें कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन देखेंगे, रिवाइज करेंगे तो फ़ायदा होगा। नर्सिंग प्रबंध मैं बता दिया हूँ कि हर एक बीमारी के बीमारी के अनुसार उसके प्रबंध, उसका देखभाल करते हैं एज ए नर्स, समझ गए। तो आपको दिमाग लगा के लिखना पड़ेगा कि किस बीमारी में क्या-क्या चीज़ें समस्या हो सकता है पेशेंट को, और उसी समस्या को जो है पॉइंट में लिख देंगे और उसका देखभाल लिखते चलेंगे, ठीक है। यही चीज़ें होता है, समझ गए। चलिए चलिए इसका हम लोग डिटेल में देखते हैं। पहले जानिए अस्थमा होता क्या है। देखिए अस्थमा श्वास न-, श्वास नली का एक ऐसा रोग है। सबसे पहला समझिए कि अस्थमा या दमा जो है यह श्वसन नली का, समझ गए ना, कि यह श्वसन नली का एक रोग है, समझ गए, जिसमें जो श्वास की नलियाँ होता है वह सिकुड़ जाता है। मतलब इसमें होता यह है कि जो श्वास के नली होता है ना, उसमें सूजन हो जाता है। ब्रोंकिया जो ब्रो, ब्रोंकिया जो ब्रोंकियल अस्थमा इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि जो ब्रोंकियल होता है उस ब्रोंकियल में क्या होता है, सूजन हो जाता है और बहुत ज़्यादा म्यूकस जो है उसमें भर जाता है। म्यूकस कहा जाए तो बलगम वगैरह जो है इस श्वास नली में भरने से जो नली होता है वह सूज जाता है, फूल जाता है और उसमें जो जगह हवा जाने आने के लिए जो होना चाहिए वह जो है जगह कम हो जाता है, जिसके वजह से व्यक्ति में विभिन्न तरीके के श्वास से संबंधित परेशानियां आने लगता है और वही जो है व्यक्ति का दमा हो जाता है, समझ गए ना। तो यही चीज़ें हैं कि अस्थमा एक श्वास नली का रोग है जिसमें जो श्वास नली होता है सिकुड़ जाता है। तो सिकुड़ क्यों जाता है, तो इसमें अधिक मात्रा में जो बलगम होता है, कफ जो होता है वह निर्माण हो जाता है, इसमें जमा हो जाता है। इसके कारण जो श्वसन मार्ग होता है वह श्वसन मार्ग संकरा या ऑब्स्ट्रक्ट मतलब अवरुद्ध हो जाता है, मतलब श्वसन मार्ग जो है धीरे धीरे बंद होने लगता है, ठीक है, और रोगी को सांस लेने में परेशानी होती है। इसे ही ब्रोंकियल अस्थमा भी कहते हैं। ब्रोंकियल अस्थमा क्यों कहते हैं, क्योंकि ब्रोंकियल में प्रॉब्लम होता है, ब्रोंकियल में म्यूकस का जमा हो जाता है और जो है ब्रोंकियल जो होता है वह उसमें सूजन हो जाता है, जिसके कारण सांस लेने में प्रॉब्लम होता है और वह रास्ता जो है अवरुद्ध होने लगता है, समझ गए। तो यही जो है आपका अस्थमा या दमा होता है, समझ गए। चलिए अब इसका कारण क्या-क्या हो सकता है देख लीजिए। किसी को अस्थमा होने का क्या कारण हो सकता है देख लीजिए, तो पारिवारिक कारण हो सकता है, एलर्जी, किसी भी चीज़ से एलर्जी हो सकता है जो श्वास के थ्रू अंदर जाने वाला हो, जैसे कोई चीज़ का गंध, पेड़ पौधा, घास, धूल मिट्टी, ये सब से एलर्जी के कारण दमा होता है, ठीक है। वायु प्रदूषण, तनाव, ज़्यादा स्ट्रेस लेने से हो सकता है, धूम्रपान करने से, स्मोकिंग करने से हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद तापमान परिवर्तन होने से हो सकता है, कुछ दवाइयाँ लेने से जैसे एस्पिरिन और बीटा ब्लॉकर, ये सब लेने से जो है आपके दिक्कत कर सकता है। वायरल श्वसनीय मार्ग संक्रमण जैसे जुकाम और राइनाइटिस, जुकाम और राइनाइटिस जो होता है, यह सब जो है इस वायरल इन्फेक्शन के कारण जो है अस्थमा हो सकता है, समझ गए। कुछ व्यवसाय जैसे रुई धुनना, अगर कोई व्यक्ति रुई धुनने की कारखाना में ज़्यादा देर तक रहेगा तो चूँकि उससे जो है डस्ट निकलते रहता है, डस्ट निकल के श्वास के थ्रू अंदर जाएगा और वो फिर श्वास नली पर क्या होगा, धीरे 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 जमा होकर उसे अवरुद्ध करेगा और उस व्यक्ति को श्वास लेने में प्रॉब्लम होने लगेगा, ठीक है ना। और इसी प्रकार से पत्थर कारखाना में काम करने वाला व्यक्ति या खदान में काम करने वाला व्यक्ति, तो इन सभी व्यवसायों से भी जो है प्रॉब्लम होने का खतरा रहता है। तो ये सब कारण यहाँ पे जान गए आप लोग इन इन कारण होता है, समझ गए। चलिए लक्षण देखिए कि इसका सिम्टम्स क्या होता है। किसी को अगर अस्थमा होता है तो समझ लीजिए कि उसका श्वसन मार्ग में रुकावट होता है, श्वसन मार्ग मार्ग में बलगम भर जाता है, और श्वसन श्वास नली सूज जाता है, फूल जाता है, समझ गए ना। तो इसके कारण क्या होता है, तो उसको क्या-क्या लक्षण हो सकता है, तो सबसे पहला जो लक्षण होगा उसको तो सांस लेने में ही परेशानी होगा, समझ गए ना। उसी प्रकार से सी, सीना का कड़ा होना, चेस्ट जो है टाइट हो सकता है, समझ गए। सांस लेने में आवाज़ आना, मतलब जो श्वास सांस लेंगे तो उसमें वीजिंग का मतलब घरघराहट टाइप का आवाज़ आता है, समझ गए। उसके बाद है सांस तेज चलता है, चूँकि श्वास का प्रॉब्लम है तो व्यक्ति श्वास नहीं सही से ले पाएगा, उससे प्रॉब्लम होगा, तो जो है जल्दी जल्दी सांस लेगा, तेज सांस चलेगा, टेकीपोनिया। धड़कन बढ़ जाएगा जिसको टेकीकार्डिया बोलते हैं, चूँकि श्वास जब कम होगा तो धड़कन तो बढ़ेगा ही, जल्दी जल्दी धड़कन जो है हार्ट बीट चालू हो जाएगा, ठीक है ना। बेचैनी हो जाए होने लगेगा, सांस बाहर छोड़ने में अधिक समय लगेगा, ठीक है ना, क्योंकि श्वास नली ब्लॉक है, समझ गए, ये चीज़ें समझ गए। नेक्स्ट आप लोग यहाँ पे आप लोग देखिएगा पसीना आएगा, उसके बाद गाढ़ा बलगम आना, मतलब जो बलगम होगा वह मोटा आएगा, समझ गए ना, जो कफ होता है, तो ये सब लक्षण दिखाई देता है अस्थमा वाले पेशेंट का, समझ गए। तो ये हो गया आपका। अब इसका निदान देखिए, मतलब इसका उपचार क्या-क्या हो सकता है निदान में, निदान मतलब इसके क्या-क्या जो है टेस्ट डायग्नोसिस हो सकता है, ठीक है, देख लीजिए। ये सब लिखना पड़ेगा आपसे, मान के सीधा दे देगा चार गो बीमारी और कहेगा इसका निदान और लक्षण लिखे, तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आपको जो है हर एक चीज़ लिखना पड़ेगा। अगर कोई भी क्वेश्चन पूछ देगा अस्थमा के ऊपर, तो अस्थमा क्या है, अस्थमा का कारण क्या है, अस्थमा का लक्षण क्या होता है, अस्थमा का निदान क्या होगा, अस्थमा का जो है जटिलता क्या होता है, मतलब और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन इस रोग में क्या हो सकता है, समझ गए ना। उसके बाद जो है इसका प्रबंध पूछेगा, तो प्रबंध में दवाई के थ्रू है तो मेडिकल प्रबंध, सर्जिकल सर्जरी अगर उपलब्ध है उस रोग में तो सर्जिकल प्रबंध होगा, और लास्ट वाला प्रबंध नर्सिंग प्रबंध होगा। तो इतना सारा चीज़ें लिखना पड़ता है, तब जाके आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट होता है, समझ रहे हैं ना। चलिए बाकी देखिए डायग्नोसिस में किसी अस्थमा वाले पेशेंट का डायग्नोसिस में क्या-क्या हो सकता है देख लीजिए। सबसे पहले हिस्ट्री टेकिंग लेंगे, इतिहास लेंगे कि आखिर कब से है, कितने दिनों से है, तो इसका जांचा जाएगा। फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा, तो ये जो है आपके ना फिजिकल एग्जामिनेशन, हिस्ट्री टेकिंग, इतिवृत्ति लेना और ब्लड एग्जामिनेशन, ये तीन चीज़ें ऐसा है जो किसी भी बीमारी में आप लिख देंगे डायग्नोसिस में तो तीनों जो है चलेगा, समझ गए ना। ये है तीनों जो है आपका किसी भी बीमारी के लिए कारगर है, ब्लड एग्जामिनेशन, फिजिकल एग्जामिनेशन और हिस्ट्री टेकिंग, ये तीन को जो है आंख मूंद के जो है किसी भी डायग्नोसिस में किसी भी बीमारी में लिख दीजिएगा, सही हो जाएगा, ठीक है ना। बाकी इधर देखिए, अब जैसे चेस्ट में दर्द होगा तो उसके लिए चेस्ट एक्सरे करवाया जाएगा, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट होगा, समझ गए ना, चूँकि फेफड़ा में से संबंधित एक प्रॉब्लम है सांस लेने में, तो पीएफटी का टेस्ट होगा, एबीजी आर्टियर ब्लड गैसेज का टेस्ट होगा, ठीक है ना। उसके बाद ब्रोंकोस्कोपी होगा, ब्रोंकिया को देखने के लिए ब्रोंकोस्कोपी होगा। उसके बाद सीबीसी ब्लड कंप्लीट काउंट होता है इसका, समझ गए ना, तो ये जो है सीबीसी टेस्ट होता है। और आठवां जो है त्वचा का हाइपर सेंसिटिविटी टेस्ट होता है, मतलब त्वचा कितना ज़्यादा संवेदी है इसका जो है टेस्ट होता है, समझ गए। तो ये सब डायग्नोसिस है, इस डायग्नोसिस में आपको जितना याद रहेगा लिख दीजिएगा, समझ गए। और कहीं भी अगर आपको लगे कि हमें नहीं याद हुआ है तो एक बार पीछे बैक कीजिए वीडियो को और फिर से देखिए, समझ गए। चलिए इसमें जटिलता क्या क्या होगा देख लीजिए। जटिलता मतलब इस बीमारी में रहते हुए और क्या प्रॉब्लम हो सकता है इस बीमारी में, देख लीजिए। तो सबसे पहला है खून की कमी। अगर जो अस्थमा वाला पेशेंट होता है उसको खून में कमी, खून में ऑक्सीजन का कमी हो जाएगा, अमलता जो है उसके शरीर में अम्ल ज़्यादा हो बढ़ने लगेगा। उसके बाद है रिस्पायरेटरी फेलुअर हो जाएगा, मतलब उसके श्वास जो है फेल हो सकता है। राइट साइड हार्ट फेलुअर, उसका जो है दाहिने साइड का जो हृदय है वो फेल हो जाएगा, समझ गए ना। उसके बाद वक्ष में हवा भरना, न्यूमोथोरैक्स, मतलब उसके जो वक्ष है कैविटी है उसमें जो है आपके क्या होगा, हवा भरने लगेगा और लास्ट में मृत्यु हो जाएगा। तो ये सब जो है अस्थमा वाले पेशेंट में ये सब हो सकता है, समझ गए। क्या क्या, खून में ऑक्सीजन की कमी, शरीर में अम्लता होना, और उसके बाद है संवातन कम होना, मतलब रिस्पायरेटरी फेल होना, यानी हवा न मिल पाना, ऑक्सीजन न मिल पाना। उसके बाद राइट साइड में हार्ट फेलुअर हो जाएगा, वक्ष में हवा भरेगा, न्यूमोथोरैक्स और लास्ट में मृत्यु हो सकता है। तो ये सब ध्यान रखने वाली बातें हैं, समझ गए। चलिए इसका उपचार क्या होता है, किसी भी अस्थमा वाले पेशेंट का क्या उपचार होता है यहाँ पे देख लीजिए। पहला है, चूँकि यह संक्रमण के थ्रू भी फैलने वाला होता है, संक्रमण से भी फैलता है, तो इसके लिए जो है एंटीबायोटिक उपचार करते हैं, जैसे एमिकासिन और जेंटामाइसिन। ये संक्रमण के उपचार के लिए एंटीबायोटिक जो ड्रग है एमिकासिन और जेंटामाइसिन ये देते हैं, समझ गए। चलिए दूसरा है नेबुलाइजर देते हैं। आप लोगों को पता है कि अगर किसी को अस्थमा होता है, दमा होता है, तो उसको जो है खींचने के लिए एक जो है मशीन टाइप से होता है और उस श्वास के थ्रू खींचता है मुँह में लगा के, तो उसमें एक गोली रखा जाता है अस्थालिन, और ये जो है नेबुलाइजेशन में दवाई रख के इसको खींचते हैं, समझ गए, जिससे राहत मिलता है, ये इसका उपयोग होता है।
उसके बाद कॉर्टिकोस्टेरॉइड जैसे हाइड्रोकॉर्टिसोन और प्रेडनिसोलोन दवाइयाँ दिया जाता है, जो क्या करता है कि बलगम को बाहर निकालता है और श्वास नली को जो है फ्रेश करता है कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवाइयाँ, समझ गए ना। तो ये चीज़ें हैं, याद रखिएगा कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड जैसे हाइड्रोकॉर्टिसोन और प्रेडनिसोलोन, समझ गए ना, ये सब एग्जाम्पल में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अस्थमा वाले पेशेंट के उपचार में जो है ब्रोंकोडिलेटर दिया जाता है, जिससे जो ब्रोंकिया होता है वो क्या होता है, जो ब्रोंकिया सिकुड़ गया है उसमें फैलाव होता है, विस्तार होता है, जिससे श्वास लेने में आसानी होती है, ठीक है। तो ब्रोंकोडिलेटर जैसे एमिनोफाइलिन और थियोफाइलिन, आप सभी से पूछेगा कि एमिनोफाइलिन किस दवाई का एग्जाम्पल है, तो अस्थमा का, या पूछेगा कि अस्थमा में उपयोग होने वाले एक दवाई का नाम बताइए, तो थियोफाइलिन या aminophylline is the right answer, समझ गए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे आप लोग देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंटीकोलिनर्जिक दवाइयाँ, एंटीकोलिनर्जिक दवाइयाँ जैसे इप्रोट्रोपियम ब्रोमाइड देते हैं, समझ गए ना। तो ये कुल पाँच, और छठा है नम ओ थेरेपी देते हैं, जिसको ऑक्सीजन की कमी होगा उसको ओ थेरेपी देते हैं। तो ये कुल छः पॉइंट याद रखिएगा कि एंटीबायोटिक देंगे, कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे, ठीक है ना, ब्रोंकोडिलेटर देंगे, समझ गए, और एंटीकोलिनर्जिक देंगे और ओ थेरेपी देंगे, समझ गए। तो ये सब ब्रोंकोडिलेटर देंगे, ये सब याद रखिएगा। बाकी जो है आप लोग एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा, याद हो जाएगा। तो अस्थमा यहाँ पे समाप्त होता है, और ये तो हो गया आपका उपचार में, ये हो गया मेडिकल उपचार, चिकित्सीय उपचार। लास्ट में आपको एक लिखना पड़ेगा नर्सिंग प्रबंध, सभी रोग में नर्सिंग प्रबंध लिखना पड़ेगा। मैं यहाँ पे नहीं लिखा हूँ क्योंकि मैं कितना बताऊँ एक ही चीज़ को, ठीक है ना। तो नर्सिंग प्रबंध इसमें जितना आपसे लिखा हो पाएगा अस्थमा वाले पेशेंट के लिए लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा क्षय रोग तथा तपेदिक, क्षय रोग के बारे में यानी टीबी के बारे में। टीबी क्वेश्चन पूछेगा, कहेगा कि सीधे टीबी क्या है, टीबी के लक्षण उपचार सब चीज़ बताइए। या एक पूछेगा पीटीबी क्या होता है, पीटीबी क्या है, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस, समझ गए ना, पीटीबी या टीबी वही होता है, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। देखिए टीबी क्या होता है, तो आप लोग को पता होना चाहिए टीबी एक संक्रामक रोग है जो जीवाणुओं द्वारा फैलने वाला रोग है, समझ गए ना। जो किस जीवाणु द्वारा फैलता है, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण फैलता है, समझ गए ना। और यह जो है व्यक्ति के मुख्य रूप से फेफड़े को प्रभावित करता है, समझ गए ना। जिसको जो है अगर टीबी आप नहीं चेक कराया, किसी को टीबी अगर बहुत ज़्यादा ग्रसित कर लिया है तो धीरे धीरे उसके पूरे लंग्स को ही क्या करेगा, ख़त्म कर देगा। तो टीबी बहुत खतरनाक होता है। जिसको टीबी पकड़ता है ना, उसके एक्सरे में वाइट वाइट उसके जो फेफड़ा होता है उस फेफड़ा साइड से वाइट वाइट होने लगता है, समझ गए ना। तो यही जो है व्यक्ति में होता है टीबी, समझ गए। टीबी के बारे में समझ गए कि टीबी तपेदिक जो होता है यह एक संक्रामक रोग है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जीवाणु द्वारा फैलता है, समझ गए, एवं मुख्य रूप से व्यक्ति के फेफड़ों को प्रभावित करता है, लंग्स को प्रभावित करता है, समझ गए। जिससे अब आप लोग जानिए कि अगर लंग्स को प्रभावित करेगा तो व्यक्ति में क्या क्या हो सकता है, समझिए आप लोग। चलिए इसका कारण हम लोग देखते हैं कि किस कारण से होता है टीबी, कौन कौन से कारण से, ठीक है।
पहला है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, एक तो बैक्टीरिया इसका हो ही गया कारण, समझ गए ना। नेक्स्ट है गरीबी, गरीबी मतलब अगर अच्छा से भोजन नहीं लेंगे कुपोषण होगा और जो है आदमी के अंदर बैक्टीरिया प्रवेश कर जाता है, ठीक है, कुपोषण भी है। साक्षरता में कमी, lack of education, lack of education की कमी होगी तो जो है आपको विभिन्न प्रकार से प्रॉब्लम को सामना करना ही पड़ेगा। पर्यावरण अस्वच्छता, आप जिस पर्यावरण में है वहाँ जो है गंदा पर्यावरण है तो जिसके कारण आपको जो है ये टीबी हो सकता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट है अत्यधिक भीड़ भाड़ वाले जगह, क्योंकि अत्यधिक जहाँ पे भीड़ भाड़ वाले जगह होता है वहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा इधर उधर लोग थूकते हैं और वो थूकने से जो है एक दूसरे के वातावरण से जो है क्या होता है ड्रॉपलेट संक्रमण एक दूसरे में प्रवेश कर जाता है। छींकने से थूकने से ही ना जो है ड्रॉपलेट संक्रमण फैलता है, तो ये चीज़ें हैं, समझ गए, भीड़ भाड़ वाले जगह से। ओके, नेक्स्ट देखिएगा कि परिवार में किसी को टीबी होना, आपके परिवार में अगर किसी को टीबी है तो वहाँ से जो है आप उसके साथ बैठेंगे उठेंगे तो जो है इस कंडीशन में टीबी हो सकता है। और नेक्स्ट धूम्रपान भी इसका कारण बनता है टीबी होने का, समझ गए। तो ये जो है टीबी का एक आठ पॉइंट है। और नौवां है शराब पीना यानी अल्कोहलिज्म, ठीक है ना। देख लीजिए माइकोबैक्टीरियम है, गरीबी है, कुपोषण है, साक्षरता में कमी है मतलब पढ़ाई लिखाई का कम होना, पर्यावरण अस्वच्छ मतलब गंदा होना, अत्यधिक भीड़ भाड़ होना, परिवार में किसी को टीबी है, धूम्रपान और शराब पीना, ये सब कारण बनता है टीबी होने का, समझ गए। चलिए अब इसका फैलने का तरीका क्या है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन, संचार का तरीका क्या है, देख लीजिए। यह मुख्य रूप से बिंदु संक्रामक ड्रॉपलेट संक्रमण द्वारा फैलता है, ठीक है। पॉजिटिव रोगी के खांसने, छींकने, थूकने, बोलने के द्वारा समान व्यक्ति के इनहेल, इनहेल मतलब क्या कि अंदर की ओर लेना, मतलब श्वसन में लेना, करने पर वह भी संक्रमित हो जाता है, समझ गए ना। देखिए इसका संचार करने का तरीका यह है कि अगर कोई टीबी से ग्रसित व्यक्ति है, कोई पॉजिटिव है टीबी का, और वो जो है किसी स्वस्थ व्यक्ति के सामने या आसपास छींकेगा, खांसेगा, थूकेगा, तो वो जो है उससे जो है उस छींटा से उड़ कर जो है उसमें, चूँकि उस छींटा में जो है या उस छींक खांसी या थूक में क्या होगा कि जीवाणु मौजूद होगा, चूँकि उसको बैक्टीरिया ग्रसित है तो उसमें जीवाणु मौजूद होगा। अब वो जीवाणु क्या होगा, छींकने खांसने थूकने से वातावरण में घूमेगा और उस वातावरण को आसपास के लोग अपने श्वास में लेंगे तो उससे जो है क्या होगा कि ये फैल जाएगा एक स्वस्थ व्यक्ति में, समझ गए। तो यही संचार का तरीका होता है, समझ गए। मुख्य रूप से ड्रॉपलेट संक्रमण से ही फैलता है, समझ गए ना। चलिए अब इसका हम लोग यहाँ पे लक्षण देखते हैं कि टीबी वाले पेशेंट का, आप समझिए टीबी में होता क्या है, फेफड़ा, फेफड़ा संक्रमित होता है, फेफड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, फेफड़ा जो है प्रभावित होता है। तो समझ लीजिए अगर फेफड़ा प्रभावित होगा तो किसी व्यक्ति को अगर फेफड़ा प्रभावित होगा तो उसमें क्या-क्या जो है लक्षण हो सकता है, आप लोग खुद से लिख सकते हैं दिमाग लगा के, ठीक है। लक्षण क्या होगा टीबी का, देख लीजिए। देखिए लंबे समय से खांसी रहना, अगर किसी को टीबी होगा, फेफड़ा अगर प्रभावित होगा तो जाहिर सी बात है उसको जो है खांसी होगा ही होगा, समझ गए ना। अस्थमा वाले पेशेंट का भी खांसी होता है, तो एक बात ध्यान में रखिएगा, और टीबी वाले पेशेंट को भी खांसी होता है, ठीक है। चलिए बलगम में रक्त आना, अब चूंकि यहाँ पे खांसी होगा, खांसी रहेगा तो उस जिसको अगर टीबी रहता है तो उस खांसी में जो है उसको बलगम में ब्लड आते रहता है, समझ गए ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हिमोप्टाइसिस बोलते हैं, याद रखिएगा, ओके।
नेक्स्ट है एनीमिया, रक्ताल्पता। जिसको टीबी होता है धीरे धीरे उसके शरीर में ब्लड का मात्रा कमने लगता है, समझ गए, चूँकि उसको बैक्टीरिया है शरीर में। वजन में कमी होता है। अब जैसे ही उसको एनीमिया होगा, रक्त में कमी होगा, तो ब्लड में वजन में कमी होगा ही होगा। और नेक्स्ट कंडीशन आता है उसको बुखार भी रहेगा, समझ गए ना, टीबी वाले पेशेंट का। उसके बाद है टीबी वाले पेशेंट का अब चूंकि एनीमिया है, वजन कम है, तो चक्कर तो आएगा ही आएगा। सीने में दर्द होता है, चूंकि फेफड़ा उसका प्रभावित है तो उस कंडीशन में सीने में दो जो है दर्द तो होगा ही होगा। नेक्स्ट है सांस लेने में परेशानी। अब समझिए फेफड़ा में प्रॉब्लम है तो सांस लेने में परेशानी होगा ही होगा, बेचैनी होगा ही होगा, सांस तेज चलेगा ही चलेगा, और इस कंडीशन में व्यक्ति को भूख भी नहीं लगता है टीबी वाले पेशेंट का, समझ गए। तो ये सब जो है लक्षण होता है श्वसन से संबंधित और खांसने छींकने से संबंधित लक्षण व्यक्ति में सीने में दर्द वगैरह बनता रहता है टीबी वाले पेशेंट का, समझ गए। भूख वूख नहीं लगता है, ब्लड उलड कम जाता है, समझ गए। तो ये जो है टीबी वाले पेशेंट का होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट है रक्त की उल्टी होना, उल्टी जो होगा रक्त का होगा, समझ गए। चलिए ये लक्षण हो गया। अब इसका देखिए यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं डायग्नोसिस, निदान देखने वाले हैं कि इसका जो है निदान मतलब इसमें कौन-कौन सा जो है डायग्नोसिस होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं। पहला है हिस्ट्री कलेक्शन, फिजिकल एग्जामिनेशन, ये तो मैं पहले ही बता दिया कि ये दोनों किसी भी पेशेंट में लिख देंगे चलेगा किसी भी बीमारी में, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आता है इंपॉर्टेंट चीज़ है, फेफड़ा प्रभावित है तो चे-, चेस्ट का एक्सरे होता है। टीबी वाले पेशेंट का मॉन्टेक्स टेस्ट या ट्यूबरकुलिन टेस्ट किया जाता है, समझ गए। आप लोग कहीं कहीं देखिएगा कि मॉन्टेक्स टेस्ट लिखा होगा, समझ जाइएगा कि टीबी का टेस्ट है, समझ गए। उसके बाद टीबी का पीसीआर टेस्ट होता है, टीबी का जो है पीसीआर टेस्ट होता है और फिनेक टेस्ट भी होता है, और इसमें जो है एएफबी टेस्ट भी होता है, लिख लीजिए एएफबी टेस्ट भी होता है, समझ गए ना। सीबी नेट टेस्ट भी होता है, समझ गए। इसको जो है आप लोग लिख लीजिए कि AFB acid fast bacillus test भी होता है स्पुटम का, और साथ में सीबी नेट का भी टेस्ट होता है, समझ गए। तो ये जो है लिख लीजिएगा इसमें, समझ गए। चलिए अब देखिए जटिलता, इसमें टीबी के साथ और क्या प्रॉब्लम व्यक्ति को हो सकता है, जटिलता देखिए तो टीबी का अन्य अंगों में फैलना। अब टीबी जो है धीरे धीरे क्या करता है कि अन्य अंगों में जो है फैलते जाता है, संक्रमण फैलाते जाएगा। श्वसन तंत्र का असफल होना, अब जैसे ही धीरे धीरे बढ़ेगा संक्रमण, फेफड़ा को बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा कंडीशन आ जाएगा जहाँ पे फेफड़ा को पूर्ण तरीका से जो बैक्टीरिया है वह डैमेज कर देगा, यानी ख़त्म कर देगा फेफड़ा को आपको। तो जो है यह श्वसन तंत्र उस कंडीशन में जब फेफड़ा ही खत्म होगा तो श्वसन तो असफल होगा ही होगा, तो ये चीज़ें हैं। और साथ में एनीमिया हो जाएगा, खून में कमी हो जाएगा, चूँकि श्वास सही से लेंगे ही नहीं, फेफड़ा ही खत्म है तो श्वास कहाँ से आएगा, श्वास जब नहीं आएगा तो ऑक्सीजन ब्लड को मिलेगा ही नहीं, और उस कंडीशन में जो है ब्लड शरीर में कमने लगेगा, ऑक्सीजन कमने लगेगा, और लास्ट में व्यक्ति का मृत्यु भी हो सकता है टीबी वाले पेशेंट का, समझ गए। तो ये सब जटिलता है, जटिलता भी आपको अलग से पूछ देगा, समझ गए, तो लिखिएगा, समझ गए ना। चलिए अब इसका उपचार देखिए। अब देखिए इसका उपचार जो है बेहद ही आप लोग को पता है कि इसमें डॉट्स थेरेपी दिया जाता है, जिसमें दवाइयों का कॉम्बिनेशन होता है, पाँच दवाइयों का, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे टीबी के उपचार हेतु सर्वप्रथम ली जाने वाली निम्न दवाइयाँ हैं। देखिए दवाइयाँ जो है टीबी के उपचार के लिए सर्वप्रथम जो दवाइयाँ दिया जाता है वह यहाँ पे देख लीजिए, याद कर लीजिए, ये पाँच दवाइयाँ दिया जाता है सर्वप्रथम, समझ गए ना। ये पाँच दवाइयाँ आपको याद करना पड़ेगा। ये जो है आपके बिहार में अभी क्वेश्चन पूछा भी था कि इनमें से कौन दवाइयाँ टीबी के उपचार में नहीं दिया जाता है, समझ गए। तो ध्यान में रखिए यहाँ पे देखिए आइसोनिजाइड, जिसको I N H बोलते हैं, समझ गए ना, आइसोनियाजाइड, समझ गए, आइसोनियाजाइड, रिफाम्पसिन, रिफाम्पसिन, आइसोनियाजाइड। पहले तो दवाई का नाम याद करने का कोशिश कीजिए, ये सबको तो काटिए, ये सबको तो काट दीजिए, ये डोज काट दीजिए, डोज बाद की बातें हैं, पहले तो दवाई याद रखिए। पहला है आइसोनियाजाइड, रिफाम्पसिन, ठीक है ना। उसके बाद है आपका यहाँ पे देखिए पैराजीनामाइड, क्या है, पाराजीनामाइड, जेड, इथाम्बुटोल ई और स्ट्रेप्टोमाइसिन एस, ठीक है ना। तो ये तीनों तो आपका आसान है याद करना, सिर्फ आपको आइसोनिजाइड, आइसोनिजाइड और रिफाम्पसिन, ये पांचों याद रखिएगा। अगर आपसे हो सके तो इसका डोज और एज भी याद रख सकते हैं, समझ गए। बाकी पहले ये पांच दवाइयाँ टीबी वाले पेशेंट के लिए जरूर याद रखें, समझ गए। चलिए तो ये जो है पांच दवाइयाँ आपका देख लीजिए यहाँ पे, आइसोनिजाइड है, रिफाम्पसिन है, पैराजीनामाइड है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, इथाम्बुटोल है, समझ गए। चलिए ये पांच दवाइयाँ याद रखिएगा कि ये उपचार में दिया जाता है, समझ गए। चलिए देख लीजिए, और आप जब ये दवाई याद हो जाएगा कंफर्म तो फिर जो है आप यहाँ पे देख लीजिए इसका डोज याद कर लीजिएगा, ठीक है, कि आइसोनियाजाइड वयस्क के लिए 600 सौ एम जी, ठीक है ना, और बच्चे के लिए 10 से 15 प्रति के जी एम जी में, समझ गए। नेक्स्ट है रिफाम्पसिन साढ़े चार सौ से छः सौ एम जी वयस्कों में, समझ गए। उसी प्रकार से पैरानिजाइड पंद्रह सौ एम जी वयस्कों में, इथाम्बुटॉल बारह सौ एम जी वयस्कों में, ठीक है। उसी प्रकार से स्ट्रेप्टोमाइसिन साढ़े सात सौ एम जी, ठीक है ना। तो ये सब जो है बात की बातें हैं, पहले दवाई याद कर लीजिए, पांचों दवाई, समझ गए। ये प्रथम दिया जाने वाला दवाई होता है, समझ गए। चलिए अब लास्ट यहाँ पे देखिएगा, डॉट्स थेरेपी दिया जाता है इसके उपचार में, डॉट्स थेरेपी भी दिया जाता है। इसका पूरा नाम direct observation treatment short course होता है, ठीक है। इसके अंतर्गत सभी दवाइयाँ स्वास्थ्य कार्यकर्ता के प्रत्यक्ष अवलोकन में दिया जाता है और वही डॉट्स थेरेपी होता है। देखिए टीबी का जो होता है ना दवाई, जो उपचार चलता है डॉट्स थेरेपी, तो ये डॉट्स थेरेपी का मतलब ही होता है कि direct observation treat course treatment short course, क्योंकि इसमें जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता होते हैं उसके सामने में पेशेंट को दवाइयाँ दिया जाता है, इसलिए दिया जाता है कि पेशेंट में क्या रिएक्शन हो रहा है, तो इसलिए सामने में दवाइयाँ दिया जाता है और कुछ समय रखा जाता है और फिर पेशेंट को छोड़ा जाता है, समझ गए, ये चीज़ें हैं। और उल्टा पुल्टा ना खाए दवाएं इसलिए भी। साथ में नेक्स्ट है कि टीबी को रोकने हेतु सभी नवजात शिशुओं को बीसीजी का टीका अवश्य लगवाना चाहिए। तो ये सब जो है सातों पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हो गया अब आपका, चलिए खत्म हो गया। नेक्स्ट प्रश्न आता है Intestine Obstruction. Intestine Obstruction के मतलब क्या होता है आप लोग को पता है। इंटेस्टाइनल मतलब क्या होता है, आंत, और ऑब्स्ट्रक्शन मतलब अवरोध, मतलब रोकना, समझ गए, रुकावट। चलिए देख लेते हैं Intestine Obstruction क्या होता है, ए, मतलब आंतरीय अवरोध क्या है, देख लीजिए। यह एक असामान्य स्थिति है। देखिए सीधी सी बात है, आंतरीय अवरोध मतलब आंत में अवरोध आ रहा है, तो जब अवरोध आ रहा है, रुकावट आ रहा है, तो कहीं ना कहीं यह नॉर्मल से हट के है, असामान्य स्थिति है, समझ गए ना, वही चीज़ है। इसमें आंतरीय मार्ग मतलब जो इसमें आंत के जो मार्ग है उसमें आंशिक या पूर्णतः जो है बंद हो जाता है। मतलब इसमें जो आंत के जो मार्ग है, जो रास्ता है, वह जो है आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से उसमें रुकावट, बाधा या वो बंद हो जाता है। समझ गए? यही तो आपका ऑब्स्ट्रक्शन होता है ना। ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब ही होता है कि अवरुद्ध हो जाना, मतलब रुकावट आ जाना, रुक जाना, समझ गए ना। और रुकता कहाँ है, तो आंतीय मार्ग जो है उसमें रुकावट आ जाता है, जिससे होता यह है कि जो पचा हुआ भोजन होता है वह पचा हुआ भोजन जो है आगे नहीं जा पाता है, जिसके कारण जो है भोजन जो है बैक आता है, मतलब रिफ्लेक्ट करता है, और वह जो है भोजन के रास्ता जहाँ से आया है वहीं पे उल्टी वगैरह होने लगता है। तो आंतरीय अवरोध यही होता है, ठीक है। एवं पाचन पदार्थ प्रवाह जो है अवरुद्ध हो जाता है, एवं जो पाचन पदार्थ है पचने के लिए उस पदार्थ के प्रवाह में आगे नहीं जा पाता है, चूँकि उसके रास्ता को ब्लॉक कर दिया है, अवरुद्ध कर दिया है आंत में कहीं ना कहीं, तो इस कंडीशन में ही जो है ये अवरुद्ध हो जाता है। जैसे देख लीजिए आपका ऐसे ऐसे ये आंत है, समझ गए, ऐसे ऐसे ये आंत है, समझ गए ना। अब मानिए ऐसे आगे जाना चाहिए, अब यहाँ पे आके ये बहुत ज़्यादा संकीर्ण हो गया, ऊपर से भी हो गया, ऊपर से भी, यहाँ पे इतना ना संकीर्ण हो गया कि यह यहाँ पे अवरुद्ध हो गया, और फिर जो है यहाँ से आगे शुरू है, फिर यहाँ से आगे शुरू है, तो यहाँ पे तो ये ब्लॉक हो गया। अब इधर का जो पचा हुआ पदार्थ है वो इधर नहीं आ पाएगा, यानी इस पचे हुए पदार्थ में अवरुद्ध होने के कारण, अवरुद्ध क्यों हो गया है, क्योंकि यह जो है ऑब्स्ट्रक्ट हो गया है, इंटेस्टाइल ऑब्स्ट्रक्ट हो गया है, समझ गए चीज़ को। चलिए अब यहाँ पे देखिए इसका कारण क्या हो सकता है। आंत के मार्ग में, आंत के रास्ते में कहीं जगह पर अवरुद्ध हो जाता है, रुकावट आ जाएगा, ऐसा क्यों होता है, देख लीजिए कारण क्या है। पहले देख लीजिए बड़ी आंत में संक्रमण, किसी भी बड़ी कंडीशन में अगर बड़ी आंत में अगर संक्रमण होगा, जिसको हम लोग कोलाइटिस बोलते हैं, कोलोन में संक्रमण को कोलाइटिस बोलते हैं, तो इस कारण से जो है उसमें अवरोध आ जाएगा। हर्निया, जो हर्निया होता है ना, आपको पता है कि इस भाग से उस, इस कैविटी से निकल कर दूसरे कैविटी में प्रवेश कर जाना शरीर के कोई अंग, वही हर्निया होता है, तो हर्निया भी इसका कारण हो सकता है, समझ गए। मोटा पदार्थ निगल लेना, जैसे सिक्का, साबुत फल आदि, ठीक है ना। कोई मोटा मोटा जो है, अगर आप कोई मोटा चीज़ें निगल लेते हैं जो कि आसानी से नहीं पचता है, तो फिर वो क्या होगा कि आपके पेट से जो है होते हुए वो आंत में जाएगा, और आंत में अगर वो फंस गया तो फिर जो है प्रॉब्लम हो जाएगा, वो अवरुद्ध कर देगा, रास्ता को रोक देगा। तो ये जो है मोटा पदार्थ को निगलने से भी हो सकता है, ठीक है। कैंसर होने से भी हो सकता है, चूँकि कैंसर होने से वहाँ सेल जो है डिवीजन होगा, उसमें विभाजन होगा, और विभाजित होते होते उसमें ट्यूमर बना देगा, और वो ट्यूमर क्या करेगा कि आंत के रास्ते को अवरुद्ध कर देगा, रोक देगा, तो कैंसर भी हो सकता है, समझ गए ना। नेक्स्ट है इंटेस्टिनाइल स्टेनोसिस, मतलब इंटेस्टिनाइल संकुचन, मतलब आंत में संकुचन होना, मतलब शिथिल होना, वहाँ पे सिकुड़ जाना, ठीक है ना। पेरिटोनियम में पर्दा होना, जिसे पेरिटोनाइटिस कहते हैं, ठीक है ना, तो पेरिटोनियम में पर्दा होना। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा आंत का एक भाग दूसरे भाग में प्रवेश करना, और ये आंत का एक भाग दूसरे भाग में प्रवेश कर जाना, ये जो है हो सकता है ये सब कारण। तो आप लोग देख लीजिएगा, ये रिपीट कर लीजिएगा कारण को, समझ गए। चलिए अब हम लोग यहाँ पे कारण देख लिए भाई, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन किन किन कारणों से हो सकता है। यहाँ पे हम लोग तो देखने लिए कि बड़ी आंत में संक्रमण, हर्निया, मोटा पदार्थ निगलने से, कैंसर होने से, इंटेस्टाइनल स्टेनोसिस होने से, आंतरीय संकुचन, पेरिटोनियम में पर्दा होने से और आंत का एक भाग दूसरे भाग में प्रवेश कर जाने से ये सब अवरुद्ध हो सकता है। ठीक है, चलिए अब इसका लक्षण क्या होगा, सिम्टम्स क्या होगा, देख लीजिए। पेट में दर्द होना, जैसे ही आपके भोजन पदार्थ आगे नहीं प्रवाह हो पाएगा, पाचन में प्रॉब्लम आएगा तो दर्द तो होगा ही होगा, क्योंकि जो पच-, पाचन पदार्थ है वो आगे नहीं प्रवाह हो पाएगा क्योंकि वह रुका हुआ है, अवरुद्ध है तो रुका हुआ है तो दर्द होगा ही होगा। पेट में कड़ापन लगेगा, मतलब टेंडरनेस होगा, पेट जो है लगेगा एकदम फूला हुआ है, एकदम, अ, भरा हुआ है, समझ गए ना। तो यही जो है पेट फूल जाना मतलब एब्डोमिनल डिस्टेंशन, समझ गए। अफर जाना, फ्लूटेंस मतलब उसमें गैस भर जाना, जी मचलना, उल्टी होना। चूँकि आप जो भी खाएंगे पचने के लिए आगे जाना चाहिए, आगे निकासी होगा तभी ना फिर से आप भोजन करेंगे तो हल्का लगेगा। तो जो भोजन किए लेकिन पेट आंत में जो है आगे जाने ही नहीं दे रहा, क्योंकि आंत जो है रास्ता रुका हुआ है, रास्ता पर जो है रुकावट हो चुका है आंत के, तो जो है उस कारण से तो आपको गैस बनेगा ही बनेगा, पेट फूलेगा ही फूलेगा, पेट में कड़ापन लगेगा, दर्द होगा ही होगा, जी मचलेगा ही, उल्टी होगा ही होगा। तो ये सब जो है होता है, समझ गए, ये सब लक्षण, समझ गए चीज़ को। चलिए नेक्स्ट और देखिए, मल त्याग न करना। अब चूंकि मल त्याग कैसे करेंगे, क्योंकि मल जो है, ए, मल निकले निकलने देगा भोज्य पदार्थ को बाहर, जो पचा हुआ भोजन है उसको निकलने देगा तब ना मल होगा, लेकिन आंत जो है वहाँ पे अवरुद्ध किया है, उसको रोका हुआ है, तो कैसे बाहर निकलेगा, तो मल न त्याग हो पाएगा, कब्ज बनेगा, धड़कन बढ़ जाएगा, क्योंकि जैसे ही आपके डाइजेशन प्रॉब्लम में होगा तो आपका जो है धड़कन बढ़ेगा ही बढ़ेगा, वजन घटने लगेगा, क्योंकि आपका जो आंत है उसका अब्सॉर्प्शन करेगा ही ना करेगा, आप भोजन करेंगे ही नहीं करेंगे, क्योंकि पहले का ही भोजन जो है शरीर में पूरा फूला हुआ है, एकदम लगा हुआ है, अकड़ रहा है, तो इस कंडीशन में भोजन आप नया कोई करेंगे नहीं तो आपके शरीर में जो है वेट लॉस होगा ही होगा। नेक्स्ट है निर्जलीकरण होगा, डिहाइड्रेशन होगा, क्योंकि जो कोलोन है आपका बड़ी आंत है वो भोज, अ, जल को अवशोषण नहीं कर पाएगा, क्योंकि उधर जल आ ही नहीं रहा है, समझ गए ना, और बेचैनी होगा। तो ये सब जो है आपके लक्षण हो सकता है। आप कॉमन सी चीज़ें लगाइए ना कि आंत में, समझ गए ना, कि आंत में जो है भोज्य पदार्थ आगे नहीं बढ़ रहा है, आगे प्रवाह नहीं हो रहा है रुकावट के कारण, तो जब आगे रुका नहीं भोज्य पदार्थ बढ़ रहा है तो फिर क्या-क्या प्रॉब्लम व्यक्ति को हो सकता है, भोजन करते जाए करते जाए और वो भोज्य पदार्थ आगे निकले ही ना, तो क्या होगा, समझिए। तो ये सब लक्षण में लिखिएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए निदान देखिए, डायग्नोसिस देखिए, डायग्नोसिस क्या होता है, समझ गए, देख लीजिए। डायग्नोसिस में है इतिवृत्ति। तो देखिए अब चूंकि यह पेट का आंत का प्रॉब्लम है तो आप समझते हैं कि आंत के लिए क्या-क्या होता है, पेट के आसपास के चीज़ों के लिए कौन-कौन से डायग्नोसिस होता है। तो आप लोग जानते हैं सीटी स्कैन हो सकता है, एक्सरे पेट का हो सकता है, अल्ट्रासाउंड हो सकता है, एमआरआई हो सकता है, समझ गए ना। तो ये तमाम तरीके के जो है टेस्ट होता है, ये डायग्नोसिस होता है, समझ गए। चलिए, और सिग्मोडोस्कोपी भी होता है, समझ गए। चलिए अब इसमें देखिए इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन में क्या जटिलता हो सकता है। पेशेंट अगर बहुत दिनों तक अगर उसका पदार्थ जो है आंत नहीं अगर खुला आंत का रास्ता, तो जो है उसको क्या होगा, तो आंत को रक्त सप्लाई में कमी हो जाएगा। आंत में जो है आगे रक्त सप्लाई में कमी आ जाएगा क्योंकि आगे कुछ जा ही नहीं रहा है रास्ता ब्लॉक होने के कारण, समझ गए ना। तो ये चीज़ें हैं। पेरिटोनोसिस मतलब उसमें संकुचित हो जाएगा, आंत एक दूसरे से चिपक जाएगा, आंतरीय ऊतक नष्ट होने लगेगा क्योंकि उससे ब्लड मिलेगा ही नहीं मिलेगा, और लास्ट में व्यक्ति जो है उसका पेट पूरा फूल के एकदम जो है बड़ा सा हो जाएगा और उससे जो है डेथ भी हो सकता है। तो ये जो है जटिलता होता है, समझ गए। चलिए ये हो गया, कहानी खत्म। चलिए अब इसका मेडिकल जो है प्रबंध देख लीजिए। यहाँ पे मेडिकल प्रबंध क्या क्या होता है। एंटीबायोटिक में पेनिसिलिन, पेप्रासिलिन और एमिकासिन दिया जाता है। चूँकि इन्फेक्शन के कारण भी ये चीज़ें हो सकता है, ऊपर देखे हैं, तो एंटीबायोटिक देंगे पिपरासिलिन और एमिकासिन, ठीक है। नेक्स्ट में दर्द को राहत के लिए एनाल्जेसिक देंगे, ठीक है ना, ट्रामाडोल या जो भी चीज़ें हो, समझ गए। और नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा बाउल को डिकम्प्रेस करना, जो बाउल है उसको डिकम्प्रेस करेंगे जिससे जो आंत का मार्ग है वो खुल सके, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। नेक्स्ट है फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट संतुलन बनाए रखेंगे क्योंकि इसमें ब्लड का आगे कमी होता है, डिहाइड्रेशन होता है, लक्षण में देखे हैं, तो उस डिहाइड्रेशन को बनाए रखने के लिए, रोकने के लिए फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट का संतुलन बनाए रखेंगे, ठीक है। चलिए तो ये हो गया आपका उपचार। पांचवा देखिएगा, वोमिटिंग को रोकने हेतु राइल्स ट्यूब की सहायता से गैस्ट्रिक कंटेंट का ड्रेनेज किया जाएगा, ठीक है ना। वोमिटिंग को रोकने के लिए राइल्स ट्यूब के द्वारा जो गैस्ट्रिक कंटेंट है, मतलब जो भी भोज्य पदार्थ लिए हैं अंदर, उसको जो है निकालेंगे, ठीक है, ताकि उल्टी वोमिटिंग ना हो, समझ गए। रोगी को एनपीओ नील पर ओरली, समझ गए ना, एनपीओ रखा जाता है, समझ गए। रोगी को जो है एनपीओ में रखा जाता है, मतलब कोई जो है मुख के द्वारा उसको कोई भोजन नहीं दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये सब जो है मेडिकल उपचार हो गया। सर्जिकल उपचार में जो है होता है इस पेशेंट का सर्जरी द्वारा जो ऑब्स्ट्रक्ट पार्ट है, जैसे मानिए ये इधर का आंत है, ये आंत है, समझ गए, ये वाला आंत है। अब यहाँ पे ये आंत जो है सिकुड़ा हुआ है, यहाँ पे आंत ऑब्स्ट्रक्ट हो चुका है, समझ गए ना, यहाँ पे आंत जो है ऑब्स्ट्रक्ट हो चुका है, अवरुद्ध हो चुका है, और फिर इधर आंत सही है, ठीक है, इधर आंत सही है। तो इस कंडीशन में जो ये ऑब्स्ट्रक्ट वाला पार्ट है, जो अवरुद्ध किया हुआ है, इसको जो है, इसको क्या करता है, इसको क्या करेगा कि यहाँ से काट देगा, इधर से काट देगा, और बीच वाले ऑब्स्ट्रक्ट पार्ट को काट के हटा दिया जाएगा, और इस साइड का और इस साइड का आपस में फिर से जोड़ दिया जाएगा, समझ गए। तो यही जो है हो जाता है आपका सर्जरी द्वारा, जिसको हम लोग एनास्टोमोसिस दिया जाता है, समझ गए। और यही जो है सर्जरी द्वारा ऑब्स्ट्रक्ट पार्ट को हटाकर जोड़ दिया जाता है। और नेक्स्ट जो किया जाता है वो एलियोस्टोमी और कोलोस्टोमी भी की जा सकती है। पेशेंट के जो है एलियोस्टोमी मतलब जो इलियम होता है उसको उसमें, और कोलोस्टोमी जो है उसका किया जा सकता है, समझ गए। तो ये कुल सर्जरी होता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट जो है आपका यहाँ पे मैं नहीं बताऊंगा। नेक्स्ट जो है नर्सिंग प्रबंध आप लोग खुद से लिखिएगा। यहाँ पे सर्जरी भी है तो सर्जरी के लिए भी जो है आपको नर्सिंग प्रबंध लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो आपको समझा दिया अच्छा से। चलिए अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे Appendicitis क्या होता है। तो चलिए हम यहाँ पे बताते हैं Appendicitis क्या होता है। ये भी क्वेश्चन बहुत शानदार है, ठीक है। चलिए देखिए Appendicitis क्या होता है आप लोग को पता है। अपेंडिक्स जो होता है, अपेंडिक्स, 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 ठीक है ना, ये अपेंडिक्स है। आप लोग को पता है कि अपेंडिक्स या किसी भी चीज़ में इन्फ्लामेशन होता है तो उसमें आइटिस लगा के जोड़ देते हैं तो वह बन जाता है एक रोग, समझ गए ना। तो उसी प्रकार से अपेंडिक्स का एक रोग होता है जिसे Appendicitis कहते हैं, समझ गए। इस Appendicitis में जो होता है आप लोग जानते हैं Appendicitis, अपेंडिक्स कहाँ होता है, तो बड़ी आंत और छोटी आंत के जो संयोजक स्थल होता है, जो जुड़ने वाला स्थल होता है, वहाँ पे ही जो है ये क्या होता है, अपेंडिक्स होता है। और ये अपेंडिक्स जो बर्मी फॉर्म जो अपेंडिक्स होता है, इसमें जो है पर्दा या इन्फ्लामेशन होना ही Appendicitis कहलाता है। चूँकि आप जानते हैं कि यह उंगली के समान एक रचना होता है छोटा सा, जिसमें जो है किसी भी प्रकार के संक्रमण या चोट फोट लगने से अपेंडिक्स जो है फूल जाएगा, सूजन हो जाएगा, उसमें जो है पीब मवाद आ जाएगा, तो जो है वो क्या हो जाता है, बिल्कुल फ्रैक्चर ख़त्म हो जाता है। तो इस कंडीशन में अगर आप उसको इलाज नहीं करवाएंगे तो धीरे धीरे आपको वो ले डूबता है अपेंडिक्स का रोग, समझ गए। तो इसमें होता है कि अपेंडिक्स का रोग जो है शरीर में अपेंडिक्स का उतना ज़रूरी है नहीं, तो इसलिए इसमें सर्जरी के द्वारा जो है अपेंडिक्स को काट कर हटा दिया जाता है, ठीक है ना। और इसी सर्जरी को हम लोग अपेंडेक्टोमी कहते हैं, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि अपेंडेक्टोमी वाले पेशेंट का सर्जिकल प्रबंध लिखे, प्री पोस्ट, प्री केयर और पोस्ट केयर और पेरी केयर, तीनों टाइप से पूछेगा। तो तीनों कंडीशन में आप लोग लिखेंगे। मैं बता चुका हूँ कि प्री केयर मतलब सर्जरी से पहले का केयर, पेरी मतलब सर्जरी के दौरान होने वाला केयर, और पोस्ट मतलब सर्जरी हो चुका है तो सर्जरी के बाद का केयर। तो ये तीनों टाइप से तीनों में आपको जो है दस दस लाइनें बीस बीस लाइनें लिखेंगे तो डेढ़ दो पेज आपका ऐसे ही हो जाएगा। तो अपेंडेक्टोमी का हो गया, समझ गए। यहाँ पे Appendicitis है तो आप लोग को तो मैं बता दिया कि छोटी आंत और बड़ी आंत के जो संयोजक स्थल है, जो कंबाइंड प्लेस है, उस जगह पर पाए जाने वाला जो बर्मी कम अपेंडिक्स है, जो बर्मी फॉर्म अपेंडिक्स है, इसमें इन्फ्लामेशन यानी इस इनमें किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन, सूजन, पीब, मवाद, पस बनना ही जो है अपेंडिक्स Appendicitis कहलाता है, समझ गए। चलिए कारण क्या होता है देख लीजिए, क्या क्या कारण होता है। तो अभी ऊपर हम लोग देखे हैं intestine Obstruction. अब जैसे ही intestine Obstruction हो सकता है, इसका कारण पेट में चोट लगने से जो है अपेंडिक्स पर चोट लगेगा तो हो सकता है। अपेंडिक्स का मुड़ जाना, अब जैसे अपेंडिक्स ऐसे है, अब ये ऐसे हो चुका है, तो अपेंडिक्स मुड़ने से चीज़ें हो सकता है। नेक्स्ट है बैक्टीरियल या कोई वायरल इन्फेक्शन के कारण ये चीज़ें हो सकता है, अपेंडिक्स में भी इन्फेक्शन हो जाए, समझ गए ना। बेरियम का सेवन, अगर अत्यधिक बेरियम का सेवन करते हैं तो उस कंडीशन में होगा, या कोई ट्यूमर जो है अपेंडिक्स में कोई ट्यूमर होने से जो है ये Appendicitis हो सकता है। तो ये सब कारण बनता है, समझ गए चीज़ को। चलिए लक्षण क्या होता है देख लीजिए। अगर आपको किसी का अपेंडिक्स होगा तो उसमें क्या क्या लक्षण होगा, आप लोग जानते हैं ना कि आंत में, आंत से लगा हुआ अपेंडिक्स होता है। तो अगर इस अपेंडिक्स में किसी भी प्रकार के टो, चोट फोट या कोई भी प्रकार के घाव वगैरह अगर अपेंडिक्स में बनेगा तो आप लोग को पता है कि वह आंत से लगा हुआ है तो आपको तो दर्द होगा ही होगा, ब्लडिंग भी होगा वहाँ से, समझ गए ना। तो विभिन्न प्रकार के चीज़ें होगा, तो नाभि के चारों ओर दर्द होगा, पेट में दाईं तरफ निचले भाग में दर्द होगा, चूँकि इसी पेट के दाईं तरफ राइट साइड में निचले तरफ जो है ये होता है अपेंडिक्स, समझ गए।
पेट में ऐंठन होगा, तेज एवं उथला श्वसन होगा, तीव्र ज्वर आ सकता है, दर्द होने पर तो ज्वर आता ही है शरीर में, भूख न लगेगा, जी मचलेगा, धड़कन तेज होगा। तो ये सब जो है व्यक्ति को लक्षण होता है जिसमें अपेंडेट Appendicitis होता है, अपेंडिक्स का प्रॉब्लम होने लगता है, तो उसके नाभि के चारों ओर दर्द होने लगता है, पेट के दाईं तरफ जो है निचले भाग में दर्द होता है, समझ गए। और साथ में नेक्स्ट है पेट में ऐंठन स्पाज्म होता है, तेज एवं उथला श्वसन होने लगता है, तीव्र बुखार, भूख नहीं लगता है, जी मचलने लगता है और धड़कन तेज हो जाता है। तो ये देखिए लक्षण में लक्षण, लक्षण में मतलब लक्षण लिखा जाता है, लक्षण एक ही चीज़ नहीं होता है, लक्षण उससे तमाम होने वाला प्रॉब्लम का लिखा जाता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा इसका निदान क्या होता है, देख लीजिए। अब ये भी एक पेट का एरिया का ही बात है, तो इसमें भी डब्ल्यू बी सी काउंट, शारीरिक परीक्षण, डब्ल्यू बी सी क्यों, क्योंकि ये इन्फेक्शन के कारण डब्ल्यू बी सी का काउंट टेस्ट होगा, U S G ultrasound, stool culture test होगा, और स्टूल कल्चर टेस्ट से पता किया जाएगा, अगर उसमें ब्लड वगैरह आएगा तो ये पता किया जाएगा कि ब्लड क्यों आ रहा है, ठीक है ना। ब्लड का इन्वेस्टिगेशन, सीटी स्कैन, समझ गए ना, ये सब चीज़ें होता है। ओके चलिए इसमें जटिलता क्या होता है देख लीजिए। जटिलता में अपेंडिक्स फट सकता है, समझ गए ना, अपेंडिक्स फटेगा तो मृत्यु हो जाएगा, ठीक है ना, चूँकि अपेंडिक्स का क्षमता कम ही है, छोटा तो है ही, और उस कंडीशन में वो शरीर सूजन होगा, उसमें फूलते फूलते फट भी सकता है, या उसमें बहुत ज़्यादा अगर पीब मवाद भर जाएगा तो, तो फटेगा ही ना, तो अपेंडिक्स फटने से मृत्यु हो सकता है। बड़े क्षेत्र में संक्रमण फैल सकता है, समझ गए ना, इसके कारण से, और बड़ी आंत में पर्दा कोलाइटिस हो सकता है, समझ गए, और पेरिटोनियम का पर्दा हो सकता है, समझ गए, और मृत्यु भी हो सकती है व्यक्ति को, समझ गए। तो ये जटिलता जो है आपका Intestine Obstruction से मिलता जुलता है, समझ गए। चलिए वहाँ भी बड़ी आंत में पर्दा था और यहाँ भी जो है पेरिटोनियम में पर्दा है, समझ गए। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। ओके चलिए अब इसका मेडिकल उपचार देख लीजिए यहाँ पे थोड़ा सा। अब जानिए मेडिकल उपचार है, दर्द है पेट में, ऐंठन होगा, संक्रमण है, तो इन सब के लिए जो है दवाई आता है, तो इसके जो है मेडिकल उपचार जैसे एंटीबायोटिक में सेफे सेफ सेफेटो सेफेक्टोसिम, एमेकासिन, मेट्रीडाजोल, पेट के लिए मेट्रीडाजोल सबसे फेमस एंटीबायोटिक है, ठीक है ना। उसके बाद है एनाल्जेसिक दवाइयाँ, ट्रामाडोल दर्द के लिए, और डाइक्लोफेनिक सोडियम, समझ गए, ये सब पेट में ऐंठन दर्द को दूर करता है, ठीक है। एंटीपायरेटिक बुखार के लिए पैरासीटामोल, चूंकि ऊपर देखें लक्षण में इसमें बुखार भी होता है, ठीक है। और गैस के लिए एंटासिड पेन पेंटॉप फोर्टी, समझ गए, ये याद रखिएगा, ये सब दवाई के लिए है, समझ गए। और एक आता है एंटी इमेटिक, एंटी इमेटिक मतलब समझ रहे हैं ना कि वोमिटिंग को रोकने के लिए एंटी इमेटिक दिया जाता है। तो इसमें जितना भी लक्षण होता है ना, लक्षण का दवाई भी किया जाता है, लक्षण का भी दवाई किया जाता है, वो सब आपको मेडिकल उपचार में लिखना पड़ता है, समझ गए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हो गया ना, यहाँ पे उल्टी के लिए भी लिखा है, समझ गए, गैस के लिए भी, दर्द के लिए भी, और उसके बाद बुखार के लिए भी, और संक्रमण के लिए एंटीबायोटिक भी, समझ गए। चलिए तो ये तो हो गया अगर दवाई से होने वाला। अगर ये दवाई से नहीं ठीक होगा तो लास्ट में सर्जिकल उपचार होता है, और सर्जिकल उपचार ही इसका एक जो है बेहद प्रभावी और एकमात्र उपचार है, ठीक है। जिसमें होता यह है कि एक सर्जरी किया जाता है जिसका नाम होता है अपेंडेक्टोमी, समझ गए ना, अपेंडेक्टोमी सर्जरी। इसमें होता है कि इस अपेंडिक्स को शरीर से काट कर हटा दिया जाता है, समझ गए, जिसे अपेंडेक्टोमी कहते हैं। वर्तमान में जो लेप्रोस्कोपी अपेंडेक्टोमी होता है यह डायग्नोसिस के बाद चौबीस से अड़तालीस घंटे में किया जाता है, समझ गए ना।
तो ये जो है सर्जिकल होता है। अब देखिए ये आपका एपेंडेक्टोमी तो समझ गए कि शरीर से अपेंडिक्स को सर्जरी के द्वारा बाहर हटाने की क्रिया सेल प्रोसेस को ही एपेंडेक्टोमी कहते हैं, समझ गए। अब इसी को जो है आपको कहेगा कि एपेंडेक्टोमी में नर्सिंग देखभाल लिखे, एपेंडेक्टोमी से पहले, एपेंडेक्टोमी होने के दौरान और एपेंडेक्टोमी के बाद, समझ गए। और दस नंबर में पूछ देगा तो आपको लिखना पड़ेगा। मैं बता दिया हूँ कि पहले, बाद, दौरान क्या क्या होगा, समझ गए चीज़ को, मैं पहले सब बता चुका हूँ। तो आ-, आपका यहाँ पे the end होता है क्वेश्चन, समझ गए। आज हम ये मत समझिए कि वीडियो बड़ा है, समझ गए, अभी तो मेहनत करना पड़ेगा। अगर दो दो क्वेश्चन कराएंगे तो कब तक कराएंगे, इतना सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है। तो इसलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।